सो गाइस, क्या आप लोग Olymp Trade पर ट्रेडिंग स्टार्ट करना चाहते हो लेकिन आप लोगों को नहीं पता कि यहाँ पर ट्रेड कैसे लेते हैं, ट्रेडिंग कैसे करते हैं। ट्रेडिंग करना आता है तो आप लोगों को प्रॉफिट करना नहीं आता, प्रॉफिट कर रहे हो तो आप लोगों को डेली कैसे प्रॉफिट करना है ये नहीं पता। अब अगर हम लोग सीधी भाषा में समझे तो आप लोग को Olymp Trade पर कैसे खेलना है ये आप लोग को नहीं आता, आप लोगों को किस तरह से Olymp Trade से डेली रुपए कमाने हैं अभी आप लोग को ये नहीं आता। तो यार आज मैं आप सभी लोग को डिटेल में समझाने वाला हूं कि आप लोग किस तरह से Olymp Trade पर खेल सकते हो, किस तरह से यहाँ पर आप लोगों को ट्रेड करना है, डेली किस तरह से आप लोगों को Olymp Trade से रुपए कमाने हैं। अगर मैं अपनी खुद की बात करूँ तो मैंने Olymp Trade से अभी तक मोर देन थ्री थाउजेंड डॉलर्स का विड्रॉल लिया हुआ है, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 2.8 लाख रुपीस होते हैं। मेरे वॉलेट में भी अच्छा खासा अमाउंट पड़ा हुआ है, मतलब कि लैक्स में बैलेंस है अभी मेरे वॉलेट का Olymp Trade के अंदर, जो कि मैं अभी आप लोग को लाइव दिखाऊंगा। एंड आप लोग किस तरह से यहाँ पर पैसे कमाओगे, कैसे खेलोगे, ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करोगे, क्या क्या चीज़ें होती हैं, एकदम डिटेल में आप सभी लोग को समझाने वाला हूँ। अगर आप लोग एक बिगिनर हो तो अभी आप लोग को एकदम अच्छे से हर एक चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो अगर आप लोग को Olymp Trade पर ट्रेड कर कर पैसे कमाना है, Olymp Trade पर कैसे खेलना सीखना चाहते हो, तो बस इस वीडियो में हमारे साथ बने रहो। तो यहाँ पर हम लोगों ने Olymp Trade application को ओपन कर लिया है, आप लोग साइड में सब कुछ देखते रहना। अब यार देखो, जैसे आप लोग Olymp Trade के अंदर आओगे, पहले यहाँ पर आप लोगों को रजिस्टर करना है। अगर आप लोगों ने यहाँ पर अभी तक अपना अकाउंट नहीं क्रिएट किया है तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोगों को अपना एक अकाउंट क्रिएट करना है, मतलब कि रजिस्टर करना है। और उसके बाद आप लोगों के सामने ये इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा। ये आप लोग का होम पेज रहेगा। जैसे आप लोग ऐप के अंदर होगे टोटल यही इंटरफेस आएगा। एंड यहीं पर आप लोगों को सभी फंक्शंस को परफॉर्म करना है, ट्रेड करना है, ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, प्रॉफिट करना है, सब कुछ आप लोग को यहीं से करना है। अब भाई देखो, यहाँ पर जैसे आप लोग आओगे, आप लोग को आपके डेमो अकाउंट में एक फ्री का फंड सबसे पहले प्रोवाइड किया जाएगा। आप लोगों ने एप्लीकेशन को ओपन किया तो एप्लीकेशन अपनी तरफ से टेन थाउजेंड डॉलर्स या फिर टेन थाउजेंड यूरो आप लोगों को प्रोवाइड करती है, या फिर कोई भी करेंसी में आप लोगों को टेन थाउजेंड के आसपास कुछ ना कुछ करेंसी में मिलेगा अमाउंट। आप लोग उससे यहाँ पर ट्रेडिंग सीख सकते हो। आप लोगों को वो डेमो अकाउंट में मिलता है, डेमो अकाउंट से आप लोग यहाँ पर ट्रेडिंग सीख सकते हो, समझ सकते हो कि ऐप किस तरह से काम करता है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपने जो रियल अकाउंट में अकाउंट है उसमें स्विच करना है। अगर आप लोग यहाँ पर देखो तो अभी मेरे रियल अकाउंट में eleven lakh eighteen thousand two hundred and ninety seven rupees का फंड पड़ा हुआ है। ये मेरा डेमो अकाउंट नहीं है, अगर आप लोग देखो तो ये मेरा रियल अकाउंट है, ठीक है। इस फंड को मैं यहाँ से विड्रॉ भी कर सकता हूँ, बट मेरे पास डेमो अकाउंट में भी अच्छा खासा फंड है। अब आप लोगों को डेमो अकाउंट में तो फंड मिलेगा, आप लोगों को उससे ट्रेडिंग सीखनी है, then आप लोगों को रियल अकाउंट में स्विच कर कर यहाँ पे अपना रियल मनी ऐड कर कर फिर रियल मनी से ट्रेड करनी है। फिर जो भी आप लोग प्रॉफिट करोगे वो आप लोग का रियल प्रॉफिट होगा। एंड डेमो अकाउंट में बस वो डेमो मतलब कि देखने के लिए रहेगा, एक तरीके से आप लोग को सीखने के लिए डेमो अकाउंट में कुछ ना कुछ फंड यहाँ पे दिया जाता है। अब कैसे क्या क्या चीज़ें यहाँ पर होती हैं आप लोगों को सबसे पहले मैं ये समझाता हूँ। पहले देखो आप लोग ये समझो, आप लोग के सामने जो ग्राफ आ रहा है ना, सभी कारनामे इसी ग्राफ पर ही होते हैं। आप लोग जो भी जो भी पैसा कमाओगे ना वो इसी ग्राफ से कमाओगे। अब यहाँ पर क्या होता है, ट्रेडिंग में बेसिकली आप लोगों के सामने ग्राफ रहेगा और ये जो ग्राफ है ना ये एक्चुअली एक मार्केट है। किसी भी करेंसी की मार्केट हो सकती है, किसी कमोडिटी की मार्केट हो सकती है, किसी भी एसेट की मार्केट हो सकती है, ये मार्केट है, ठीक है। अब आपको इस मार्केट के अंदर ट्रेड करना है। अब देखो मार्केट में अगर हम लोग मार्केट देखें तो हर एक second market up down up down होता रहता है, ठीक है। मार्केट का कोई भरोसा नहीं है कब मार्केट अप जाएगा कब डाउन जाएगा। तो भाई देखो यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें होती हैं जिसकी मदद से हम लोग ये एनालाइज कर सकते हैं कि लास्ट एक मिनट में, पाँच मिनट में, दस मिनट में ग्राफ अप जाएगा, मार्केट अप जाएगी या फिर डाउन जाएगा। देखो ये इतना भी आसान नहीं होता जितना आप लोग सोच रहे हो, ठीक है। तो आप लोगों को एनालाइज करना रहता है। अब यहाँ ट्रेडिंग में यही होता है कि आपके सामने ग्राफ है, आप लोगों को लास्ट एक मिनट में, लास्ट दो मिनट में, पाँच मिनट में, दस मिनट में ये बताना है कि जो ग्राफ है ये कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। अगर आप लोगों ने सही बताया, आपने सही से यहाँ पर ट्रेड प्लेस करी है तो भाई यहाँ पर आप लोगों का प्रॉफिट होता है। ये चीज़ होती है Olymp Trade में। अब देखो ये Olymp Trade में जितने भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म होते हैं सब में यही चीज़ यहाँ पर होती है। अब जैसे आप लोग आओगे, आप लोग के सामने इस तरह का चार्ट रहेगा। पहले तो आप लोग चार्ट को चेंज करना। देखो यहाँ पर आप लोग आते हो ट्रेडिंग करने के लिए तो कभी लाइन वाला जो चार्ट रहता है ना, उस पर आप लोग ट्रेड नहीं कर सकते। अगर आप लोग को सही से चार्ट को एनालाइज करना है, सब कुछ देखना है, तो इसके लिए आप लोग को साइड में एक ये ऑप्शन मिलेगा, आप लोग को इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आप लोग को एक जापानीज कैंडलस्टिक्स का ऑप्शन दिखता है, इसको सेलेक्ट कर कर आप लोग को अपने ग्राफ को स्विच कर लेना है कैंडलस्टिक, जापानीज कैंडलस्टिक पर, और इसके बाद आप लोग ग्राफ को एकदम अच्छे से समझ पाओगे। देखो जितनी भी टिप्स ट्रिक्स वगैरह जो होती हैं और जितने भी पैटर्न्स वगैरह बनते हैं सब कुछ इसी ग्राफ पर बनते हैं, तो इसलिए आप लोगों को इस पर स्विच करना है। अब इसके बाद देखो जैसे आप लोग यहाँ पर आओगे, आप लोग क्या करो ना, नॉर्मली अपने मतलब ऐसे अपने उंगलियों से, ठीक है, अपनी फिंगर से आगे पीछे करके ग्राफ को देख सकते हो कि ग्राफ लास्ट एक मिनट में, दो मिनट में, तीन मिनट में कैसा परफॉर्म कर रहा है। टू फिंगर्स का यूज़ करते हो तो आप लोग पीछे ग्राफ देख सकते हो एक साथ। आप लोग ऐसे मतलब यूं ऐसे स्वाइप करना है आप लोग को, यहाँ पे पीछे ग्राफ सारा आ जाएगा, आप लोग को सब कुछ देख लेना है यहाँ पर, ठीक है, कि ग्राफ कैसा कैसा परफॉर्म कर रहा है। अब देखो आप लोगों ने सब कुछ यहाँ पे देख लिया, ग्राफ को अपने टाइम फ्रेम में लगा के सब कुछ चेक कर लिया ग्राफ को। तो ये बेसिकली आप लोगों को इसी ग्राफ को देखना रहता है। यहाँ पर आपने इस ग्राफ को देखा, ठीक है, अच्छे से समझा। अब यहाँ पर क्या है कि आप लोग को इसी ग्राफ पर प्रिडिक्शन करनी रहती है। अब जैसे कि क्या करना है, यहाँ पर आप लोग को इन्वेस्टमेंट करनी है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग को नीचे टाइम पीरियड मिलता है, एक टाइम मिलता है, ठीक है। ऊपर आप लोग के सामने एसेट है, पहले आप लोग को मार्केट सेलेक्ट करनी है कि किस मार्केट में आप लोग ट्रेड करना चाहते हो। जैसे कि अगर आप लोग इसके ऊपर क्लिक करते हो तो सारे के काफी सारे करेंसी पेयर्स एसेट आप लोग के सामने आ जाएंगे। तो आप लोग को सेलेक्ट करना है कि आप लोग किस एसेट में, किस करेंसी पेयर में ट्रेड करना चाहते हो। जैसे कि अगर आप लोगों को ट्रेड करना है किसी ये एस्ट्रो इंडेक्स में तो आप लोग इसको सेलेक्ट करो, या फिर जिस जिस भी आप लोग एसेट में ट्रेड करना है आप लोगों को उस एसेट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, आप लोगों को उसके अंदर ट्रेड करना है, उसकी मार्केट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। सबकी मार्केट अलग अलग होती है। साइड में आप लोगों को सभी जो जितने भी यहाँ पे एसेट है, करेंसी पेयर है, सबका प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो दिख जाता है। जिसका प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो ज़्यादा हो, जिसमें आप लोगों को ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा हो, आप लोगों को हमेशा उस एसेट के अंदर ही ट्रेड करना है। तो मैं एशिया कंपोजिट इंडेक्स को ही रिकमेंड करता हूँ, यहीं पर मैं भी ट्रेड करने वाला हूँ। तो मैंने इस एसेट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद अगर आप लोग ये चाह रहे हो कि हाँ मैं किसी मैं नॉर्मल तरीके से किसी भी इंडिकेटर का यहाँ पर यूज़ करूँ जिससे मुझको पता चल सके कि ग्राफ कैसे कैसे परफॉर्म कर रहा है, तो आप लोग के सामने एक ऑप्शन आता है, आप लोग उसके ऊपर क्लिक करने के बाद इंडिकेटर्स का यूज़ कर सकते हो, जैसे कि बुलिंगर बैंड हो गया, पैराबॉलिक हो गया, एलिगेटर, ये सारे के सारे आप लोग को इंडिकेटर मिलते हैं जिनका अगर आप लोग यूज़ करते हो तो आप लोग को ग्राफ को एनालाइज करने में आसानी होती है। तो अगर आप लोग इसमें कंफर्टेबल हो, अगर आप लोग को यूज़ करना है तो इंडिकेटर्स भी कुछ यहाँ पर मिल जाते हैं, इंडिकेटर्स भी यूज़ कर सकते हो। वैसे आप लोग को इसकी जरूरत नहीं है, जैसे मैं बता रहा हूँ आप लोग को ऐसे काम करना है, तो इंडिकेटर्स यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है।
अब यहाँ पे करना क्या है, आप लोग को नीचे एक ऑप्शन मिलता है ये टाइम का। यहाँ पर आप लोगों को एक मिनट प्लस करोगे दो मिनट, तीन मिनट, पाँच, चार मिनट, पाँच मिनट, सात मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, पच्चीस मिनट, एक घंटा, पाँच घंटा। और आप लोग यहाँ पे मैक्सिमम अगर ट्रेड की टाइमिंग बताएं तो मैक्सिमम ट्रेड की टाइमिंग तेईस घंटा है। आप लोग तेईस घंटा तक मैक्स एक ट्रेड को ले सकते हो यहाँ पर। तो हम लोग क्या करते हैं, देखो हमने हम क्या करते हैं हम क्या करते हैं हम सेलेक्ट करते हैं लास्ट एक मिनट, ठीक है। हमने एक मिनट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है, हमने एक मिनट का टाइम फ्रेम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। अब हमको करना क्या है, यहाँ पे राइट साइड एक अमाउंट का सेक्शन मिलता है, आप लोगों को यहाँ पे अमाउंट सेलेक्ट करना है। इसके बाद मान लीजिए हमने चार हज़ार रुपये यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं। अब हमको क्या लग रहा है कि जो ग्राफ है ना ये up down up down up down हो रहा है, एंड यहाँ से जो ग्राफ है ना ये अभी यहाँ से डाउन जाएगा, हमको लग रहा है डाउन जाएगा। जो ग्राफ यहाँ पर अभी लाई कर रहा है, जो ये लाइन दिख रही है ना व्हाइट लाइन, देखो मैं डेमो में मतलब ऐसे में आप लोगों को सिखाने के लिए सिखा मतलब बताने के लिए सिखा रहा हूँ सिर्फ, ठीक है। तो मतलब दिखा रहा हूँ ये चीज़ है, ट्रेड वेड प्लेस कर रहा हूँ, तो आप लोग नॉर्मल वे में ही इसको लेना। तो जैसे कि आप लोग के सामने <clears throat> ग्राफ जो है ये यहाँ पर लाई कर रहा है, ठीक है। अब हमको क्या लग रहा है कि जो ग्राफ है ना ये यहाँ से भी डाउन जाएगा। तो नीचे आप लोग को दो ऑप्शन मिलते हैं, एक डाउन का एक अप का। आप लोग को डाउन पे क्लिक कर देना है। <clears throat> जैसे आप लोग क्लिक करोगे आप लोग के सामने एक लाइन यहाँ पर मतलब हो जाएगी, ठीक है, लाइन यहाँ पे खिंच जाएगी। जैसे कि एक लाइन यहाँ पे खिंच चुकी है। अब जो हमारा ट्रेड है वो यहाँ पर प्लेस हो चुका है। अब देखो यहाँ पर क्या है, हमारे पास करीबन एक मिनट का टाइम है। हम लोग ट्रेड्स पर आते हैं, अगर ट्रेड्स पर आके अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर हमारे पास करीबन पैंतालीस सेकंड का टाइम बचा हुआ है। हमने एक मिनट का टाइम सेलेक्ट किया था ना, हमारे पास पैंतालीस सेकंड का टाइम बचा हुआ है। अगर हमारी जो लाइन है ना, इस लाइन से लास्ट एक मिनट तक ग्राफ ये नीचे रहता है तो हमारा डबल का प्रॉफिट होगा, मतलब कि जितना अमाउंट हमने इन्वेस्ट किया उसका 85% हम लोग को प्रॉफिट के रूप में एक्स्ट्रा मिलेगा। मतलब कि जो इन्वेस्ट किया है वो तो बैक आएगा ही, बाकी जो 85% है वो एक्स्ट्रा मिलेगा। और अगर बाई चांस जो हमने यहाँ पे जहाँ पे हमने ट्रेड प्लेस करी है, जहाँ पर हमने ये कहा ग्राफ यहाँ से डाउन जाएगा लेकिन वहां से ग्राफ अप चला जाता है तो हमारा लॉस हो जाएगा। तो मतलब कि प्रॉफिट भी होता है लॉस भी होता है, मतलब कि यहाँ पे रिस्क भी है। अगर आप लोग ट्रेड कर रहे हो, सही से ट्रेड नहीं करी तो आपका लॉस भी यहाँ पर होगा, सीधी सी बात है। अब जैसे कि हमने यहाँ पे एक ट्रेड प्लेस करी है, हमारा जो टाइम यहाँ पर बचा हुआ है अभी करीबन छः सेकंड का बचा हुआ है। चलिए देख लेते हैं। वैसे तो हमको लग रहा है कि चौंतीस सौ का प्रॉफिट ही हमारा यहाँ पर होगा, बट कुछ कह नहीं सकते, ये ट्रेडिंग है। और अगर आप लोग देखो तो रिजल्ट हमारा प्लस थर्टी फोर हंड्रेड में आ चुका है। अगर आप लोग देखो तो आप लोग के सामने हमने यहाँ पे थर्टी फोर हंड्रेड का, अगर मैं आता हूँ यहाँ पे फिक्स टाइम में, तो नॉर्मल तरीके से मैंने पोजीशंस को होल्ड किया था, मैंने अभी यहाँ पे चौंतीस सौ रुपये, आप लोग देख सकते हो चौंतीस सौ रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे कर लिया है। चौंतीस सौ रुपये का हमारा यहाँ पे प्रॉफिट हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। और सेम ऐसे ही आप लोग को यहाँ पे ट्रेड करनी है। आप ट्रेड करोगे, आप लोग को बस ग्राफ को देखना है, ग्राफ को एनालाइज करना है एंड ये ट्रेड ऐसे ट्रेड प्लेस करनी है, ठीक है, समझना है ग्राफ को, फिर उसके बाद ट्रेड प्लेस करनी है। आप ट्रेड एकदम करेक्ट होनी चाहिए। अगर आपने सही से ट्रेड प्लेस करी है, आपकी ट्रेड करेक्ट हो जाती है, मतलब कि जो आपने बताया, जिस साइड आपने बताया उस साइड ही ग्राफ मूव कर रहा है, तो भाई यहाँ पर आपका प्रॉफिट होगा। और सेम वैसे ही जैसे आपने बताया है, अगर उस साइड ग्राफ नहीं मूव करता है, आपके अपोजिट जाता है ग्राफ, आपके अपोजिट जाती है मार्केट। अगर आपने कहा कि मार्केट यहाँ से अप जाएगी लेकिन मार्केट जाती है डाउन, बेसिकली जो ये अप एंड डाउन होता है ना, ये मार्केट अप और डाउन की वजह से होता है। तो जैसे शेयर मार्केट में क्या होता है कि एकदम से बाइंग अगर आ गई, शेयर मार्केट में एकदम से पैसा डाला गया तो शेयर मार्केट बूम होता है, ऊपर बढ़ता है। शेयर मार्केट से पैसा निकाला गया तो डाउन जाता है। सेम ऐसे ही और एसेट की मार्केट भी होती है। एसेट अगर ज़्यादा एसेट बाय करे गए हैं, ज़्यादा एसेट के अंदर रुपए पड़े हैं, तो भाई यहाँ पर एसेट का जो प्राइस रहेगा वो बढ़ेगा तो मार्केट अप जाएगा। एंड वहीं पर जो एसेट है वो सेल करे जा रहे हैं, एसेट सेल ज़्यादा हो रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर नॉर्मल तरीके से जो ग्राफ रहेगा, जो मार्केट रहेगा वो डाउन जाएगी। ये चीज़ यहाँ पर होता है। अब सेम ऐसे ही अगर कोई ग्रीन कैंडल बन रही है इसका मतलब बाइंग ज़्यादा हो रही है, रेड कैंडल का मतलब है सेलिंग ज़्यादा हो रही है। अब आपको लग रहा है ग्राफ यहाँ पे अप जाएगा तो आप लोगों को अप पे क्लिक कर देना है। अगर आपको लग रहा है ग्राफ यहाँ से डाउन जाएगा तो आपको डाउन पे क्लिक कर देना है अमाउंट सेलेक्ट करके। अब जितना भी अमाउंट आप लोग सेलेक्ट करना चाहो उतना अमाउंट यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, जितना भी अमाउंट चाहो आप लोग, पचास हज़ार मतलब मिनिमम आप लोग जो, जो मैक्सिमम जो अमाउंट ट्रेड का रहेगा वो दो लाख दस हज़ार रुपये का रहेगा और मिनिमम सत्तर रुपये की ट्रेड आप लोग कर सकते हो। सत्तर रुपये मतलब कि अप्रॉक्सीमेटली एक डॉलर के आसपास ही मिनिमम ट्रेड आप लोग की होती है। अगर आप लोग ये सोचो कि दस रुपये बीस रुपये से ट्रेड स्टार्ट करोगे तो वो पॉसिबल नहीं है। आप लोग को ट्रेडिंग सत्तर से ही स्टार्ट करनी है और आप लोग दो दस से ऊपर ट्रेड यहाँ पर नहीं प्लेस कर सकते। दो दस का मतलब टू लैख टेन थाउजेंड से ऊपर की एक ट्रेड यहाँ पर आप लोग नहीं ले सकते। उसके अलावा अब यहाँ पर आप लोग आओगे ट्रेडिंग करने के लिए आपको फंड डिपॉजिट करना है, तो उसके लिए आप लोगों को इस साइड में वॉलेट दिख रहा है, आप लोग इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हो। इसके ऊपर क्लिक करते ही डिपॉजिट, विड्रॉ, ट्रांसफर, ट्रांजैक्शन, ये सारे ऑप्शन यहाँ पर आएंगे। ट्रांजैक्शन पर अगर मैं यहाँ पर आता हूँ तो आप लोग दोस्तों मैंने काफी विड्रॉल्स भी यहाँ पे लिए हुए हैं, विड्रॉल भी निकाले हुए हैं। ये एक मंथ हो गया है, मतलब अभी नया मंथ रिफ्रेश हुआ है तो हिस्ट्री अभी नहीं शो करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, डिपॉजिट करने के लिए जो डिपॉजिट का ऑप्शन दिख रहा है वॉलेट पे क्लिक करने के बाद ऊपर ये वॉलेट दिख रहा है, इस पर क्लिक करने के बाद डिपॉजिट का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जितना भी फंड आप लोग यहाँ पर डिपॉजिट करना चाहते हो, मतलब कि एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, जितना भी फंड आप लोग को डिपॉजिट करना है उतना डिपॉजिट का अमाउंट यहाँ पे एंटर करना है। जैसे जितना भी अमाउंट आप लोग को डिपॉजिट करना है। अब यहाँ पे जो मिनिमम फंड है डिपॉजिट करने के लिए वो सेवन हंड्रेड रुपीज का है। मिनिमम टू मिनिमम आप लोग को सात सौ रुपये यहाँ पर ऐड करने ही करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर जैसे जितना अमाउंट भी आप लोग को ऐड करना है सेवन हंड्रेड मिनिमम है, तो आप लोग सात सौ, हज़ार, आठ सौ, नौ सौ जितना भी डिपॉजिट करना है उतना अमाउंट आपने लिखा। लिखने के बाद कंफर्म पे क्लिक कर दिया। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आप लोग किसी के थ्रू भी कार्ड, यूपीआई, ठीक है, जो भी आप लोग यूज कर रहे हो, नेट बैंकिंग, किसी के थ्रू भी यहाँ पर पेमेंट करके यहाँ पर रुपए को ऐड कर सकते हो। आप लोग गेटवे आप लोग के सामने ओपन हो जाएगा, डायरेक्टली आप लोग को पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद आपका पैसा यहाँ पर ऐड हो जाएगा, पैसा एप्लीकेशन के अंदर आ जाएगा। तो बस जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, जो प्रोसेस बताया था उस प्रोसेस से यहाँ पर आप लोगों को ट्रेड प्लेस करनी है। ट्रेड में अगर आप लोग का प्रॉफिट होता है तो पैसा आप लोग के रियल अकाउंट में यहाँ पर ऐड होगा। अब एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है कि अगर आप लोग डेमो अकाउंट से ट्रेड प्लेस कर रहे हो तो वो फ्री का फंड है, ठीक है, तो वो जेब से जाएगा, मतलब लॉस भी हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो रियल अकाउंट से आप लोग ट्रेड प्लेस कर रहे हो तो अगर उसमें लॉस हो रहा है तो ये समझना कि आपकी जेब से पैसा जा रहा है, एंड पैसा अगर आप लोग कमा रहे हो तो आपकी जेब में पैसा आ रहा है। ये चीज़, इस चीज़ का हमेशा आप लोग को ध्यान रखना है। तो आप लोग जो भी डिपॉजिट करोगे नॉर्मली ट्रेड प्लेस करनी है। अगर आपने कुछ पैसा कमाया उसको विड्रॉ करने के लिए यहीं पर क्लिक करना है वॉलेट पर, विड्रॉ का ऑप्शन आ रहा है, विड्रॉ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोग को जितना भी फंड विड्रॉ करना है उतना फंड यहाँ पे आप लोग विड्रॉ कर सकते हो। थोड़ा सा बस आप लोग को यहाँ पर वेट करना है। देखो मेरा फंड यहाँ पर है, आप लोग को पेमेंट मेथड जो भी है वो ऐड करना है। फिर जैसे मेरे पास इतना फंड पड़ा हुआ है, मेरे को जहाँ भी विड्रॉ करना है, मैं नॉर्मली अपना जो पेमेंट का मेथड है उसको सेलेक्ट करूंगा। आप लोग को अपने पेमेंट का मेथड सेलेक्ट करना है, यूपीआई में विड्रॉ करना है या फिर बैंक में विड्रॉ करना है, जिसमें भी विड्रॉ करना है आप लोगों को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद मिनिमम सात सौ रुपये का विड्रॉ यहाँ पर आपको मिलता है और मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये का एक बार में विड्रॉल मिलता है। तो जितना चाहो उतना विड्रॉ कर लेना। एंड जो आप लोग का विड्रॉल रहेगा सेवन वर्किंग डेज के अंदर आप लोग को विड्रॉल आपके बैंक अकाउंट में रिसीव हो जाता है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, विड्रॉल आप लोग को यहाँ पर मिल जाता है। तो यार इस तरह से यहाँ पर आप लोगों को नॉर्मली ट्रेडिंग करनी है, डिपॉजिट विड्रॉल करने हैं, पैसा कमाना है, तो पूरा कंप्लीट प्रोसेस यही था। अब यहाँ पर आप लोग ट्रेड करो, बेसिकली सब आपके ट्रेड पर डिपेंड करता है, ठीक है। आपने ट्रेड अच्छे से प्लेस करी, आपने अच्छे से ग्राफ को एनालाइज किया, मार्केट को एनालाइज किया, ट्रेड किया, तो भाई यहाँ पर आपका प्रॉफिट होगा। एंड अगर आपने लॉस किया तो भाई आपका रियल मनी लॉस भी होगा। इतना हमेशा ध्यान रखना है कि भाई यहाँ पर रिस्क इन्वॉल्व है, ठीक है, रिस्क इन्वॉल्व है, आपका पैसा यहाँ पर डूब भी सकता है। काफ़ी सारे लोग का पैसा डूबता भी है, कुछ बहुत सारे लोग कमाते भी हैं, बहुत सारे लोग का पैसा डूबता भी है। अब देखो इस तरह से यहाँ पर आपको काम करना है। अब देखो मैं हमेशा हर एक वीडियो में जहाँ पर मुझको अपना सजेशन देना होता है, मैं लास्ट में अपना एक सजेशन देता हूँ। तो देखो आपकी डिमांड थी कि भाई इस टॉपिक के ऊपर वीडियो लेकर आओ, आपने ये सर्च किया तो मैंने आप लोगों को ये चीज़ें बताई। बट देखो मैं आप लोगों को एक चीज़ भी रिकमेंड करता हूँ कि अगर आपके पास बड़ा फंड है, बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार का फंड है, तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग डायरेक्टली शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करो। आप लोगों को इन एप्लीकेशन के अंदर ट्रेडिंग नहीं करनी है। अगर आपके पास कम फंड है तभी आप लोग इन ऐप्स के अंदर ट्रेड करो, अदरवाइज मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर रहा कि भाई आप लोग बड़े फंड के साथ इन ऐप्स के अंदर ट्रेड करो। अब अगर आप लोग को कोई डाउट लग रहा है तो आप लोग हमारे टेलीग्राम पर आके हमसे क्वेश्चन कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो, जरूर मैं आप लोगों का रिप्लाई करूंगा। अभी फिलहाल मैं यहाँ पर वीडियो को एंड करने जा रहा हूँ। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को मेक श्योर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो में। कोई और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं ज़रूर वीडियो लेकर आऊँगा। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।